राधे राधे बिहारी जी के विश्य में एक कथा है कि एक मंदिर के पुजारी हर शाम पुजा के बाद बाके बिहारी जी के बिस्तर के नीचे चार लड़ू रख दिया करते थे ताकि राध को भूक लग जाए तो बिहारी जी को भूका ना रहना पड़े एक राध पुजारी जी लड़ू रखना भूल गए देर राध जब बिहारी जी को भूक लगी तो उसी दुकान में पहुच गए जहां से पुजारी जी लड़ू लाया करते थे उस समय दुकानदार काम खत्म करके दुकान बंद कर ही रहा था कि बिहारी जी अपनी मनोहारी रूप में दुकानदार से बोले कि भूक लगी है चार लड़ू देना दुकानदार ने कहा कि अब तो लड़ू बचे नहीं है कल आना बिहारी जी ने कहा अंदर जाकर देखो जरा चार लड़ू बचे हैं दुकानदार दुकान के अंदर गया और उसको सच में वो लड़ू मिल गए जो पुजारी जी ले जाना भूल गए थे दुकानदार ने लड़ू देकर बिहारी जी से कहा कि पैसे दो अब बिहारी जी ने कहा कि पैसे तो नहीं है मेरे पास तुम मेरे ये कंगन रख लो ये कहकर बिहारी जी कंगन दुकान में फैंक कर वहां से भाग गए अगली सुभा जब मंदिर के पट खुले तो बिहारी जी के हातों में एक कंगन नहीं होने पर ये बात आसपास फैल गई जब दुकानदार को इस बात का पता चला तो वो कंगन लेकर मंदिर पहुँच गया और सारी बाते पुजारी जी को बता दी कहते हैं कि इसके बात तो दुकानदार भाव विवल हो गया और बिहारी जी की भक्ती में लीन हो गया बोलो राधे राधे